प्राइम मिनस्टर की कंस्टिट्वेंसी है वारानसी और वहां पे उनका अडॉप्टेट गाहु जिसे बोलते हैं जयापुर। हमारे साथ हैं केशव प्रिसाद मौरिया जयापुर और वारानसी के बारे में बात करने के लिए। मौरिया साथ एक इंट्रेस्टिंग बात है कि वारानसी के चुनाओ को आप कैसा देखते हैं। और इसमें कोई भी बात छिपी नहीं रहती। उत्तर प्रदेश में स्री अखलेश ओजी की सरकार ने चाहे किसान की भलाई के कोई योजना केंद्र सरकार ने चलाने का काम किया, U.P. में लाने का काम किया तो अखले ओजी ने बाधा डाली। गरीबों के हित की जो भी योजना थी उसमें बाधा डाली नौजवानों को रोजगार की दृष्टी से जो योजना आई उसमें बाधा डाली इसके कारण से जनता में बहुत गुस्सा है और परिवर्तन को ले करके जो आक्रोस है उस आक्रोस के प्रतीक सुरूप कमल का फूल 300 से जेदा सीटों में यूपी में खिलनेगा आप कहरे हो कि पब्लिक में गुस्सा है पर वारा नसी में देखा जाए तो बागी नेताओ का मतलब जो एक सिंबल बन गया है यूपी का चुनाओ काफी सारे ऐसे नेता हैं बीजेपी के जिनको टिकेट नहीं मिला मैं राउचौदी साब की बात करनी हूँ दादा की इसको लेके ऐसा लग रहा है कि अगर बीजेपी कहीं से चुनाओ हारेगी वो वारा नसी से होगा असंभव है भारती जन्ता पाटी का एक एक कारकरता भाजपा के साथ होता है दादा हमारे बहुत वरिष्ट हैं और दादा जी से बात करके उनको हमने दादा जी को बताया भी नहीं गया था जब उनका टिकेट का जानकारी में नहीं है दादा जी को बता भी दिया गया है दादा जी को बिधान परिशद में हम लोग ले जाएंगी ये भी उनको बता दिया गया है और भारती जंता पार्टी दच्छणी का चुनाओ भी नहीं वारानसी संसदी सीट की सभी सीटों बिधान सभा सीटों पर बहुत मजबूती के साथ चुनाओ लड़ रही है और हम सभी सीटें थोड़े बहुत अंतर से नहीं एक बड़े अंतर से जीतने वाले मौर्या साब न्यूज नेशन से बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद